हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। Charu Beti Vlogs पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों अभी मॉर्निंग का दस बज रहा है और अभी से हम ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं। खाना वगैरह तो सारे खा लिए और आजकल ठंडा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है ना, तो सारे परिवार उठ के वो जगह आग तपाते रहते हैं और अभी बस खाना वाना खा के बैठे हुए हैं। तो हम लोग का एक प्रॉब्लम है जो कि अभी हम लोग का सॉल्व नहीं हुआ है, तो होगा, आप लोग को ब्लॉग में अंत जाते जाते बताएँगे वो क्या है। सो अभी फिलहाल मम्मी अपना काम कर रही है, यहाँ पे मकई निकाल रही है और हम लोग इसी जगह बैठे हुए हैं क्योंकि अभी हम लोग साथ साथ में ही रहते हैं घर पे ही सारे लोग, क्योंकि जान सकते हैं आप लोग, ज़्यादा नहीं बोलेंगे। बस चारू वहाँ पे खेल रही है अभी और मम्मी ये निकाल रही है मकई, क्योंकि सुखाएँगे इसको जल्दी, यहाँ पे साफ करेंगे, फिर जगह नहीं बचेगा हम लोगों के लिए। तो सारा मकई इस तरह से यहाँ पे बिखरा पड़ा रहता है ना, तो क्या ही करें। बस अभी बैठे हुए हैं और कुछ बातें हम लोग हो रहा है, देखते हैं। जब कंफर्म होगा तो आप सबको ब्लॉग में बताएँगे, एंड तक आप लोग ब्लॉग पे बने रहिएगा। और ब्लॉग अच्छा लगेगा तो पहली बार बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि सोना का बात है ना, और सोना का ही काम बात है, सोना का ही सारे कुछ है। इसीलिए अभी तो फिलहाल ये मोबाइल चला रही है और वहाँ पे बैठ को खेल रही है। तो हाँ हाँ वो खेल रही है बस ऐसे ही।
मिक्सचर खा रही है।
तो मकई काफ़ी सारा निकाया गया और निकाल के फिर इस तरह से कर दिए हैं, लेकिन अभी मौसम ख़राब कर रहा है। देखते हैं पानी वगैरह आए या ना आए, लेकिन मौसम इस तरह से किया हुआ है, पूरा बादल बादल कर रहा है और ठंडा भी बढ़ जाएगा। और छठ का महीना है तो अगर बादल भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि छठ मैया लोग का ठंड कम लगेगी। कल से ऐसे भी ठंड बढ़ा दिया था, तभी हम चलते हैं अभी एक जगह। पानी जोर से है तो तब बाबू
पानी आएगा तो भिजाएँगे।
भीतरा भी?
हाँ।
हाँ। तो कहाँ जाएँगे, क्योंकि ना अब धान का सीजन हो चुका है काटने का, तो सोच रहे हैं कि थोड़ा सा देखते हैं। चारुक मम्मी कल गई थी तो बोल रही थी कि हो गया है, टमाटर वगैरह भी देखना है और खरिहान कहाँ पे चलेंगे, सारे कुछ सोचना पड़ेगा ना अब, तो ध्यान देना होगा क्योंकि धान सारे अब पाक जा रहे हैं। ये धान देख रहे हैं कितना अच्छे अच्छे धान है और ये सब धान देखें पूरा नदी वाला, जैसे कि इसमें पानी काफ़ी ज़्यादा है फिर भी ये धान पक जा रहा है। और सामने से चल के दिखाते हैं, वो जगह वाला धान तो पूरा ही पक जा रहा है। तो सोच रहे हैं कि देखते हैं क्या है नहीं है। चारू मम्मी तो गई थी कल, बोल रही थी कि देख के आए हैं, लेकिन हम भी चलते हैं थोड़ा सा देख लेते हैं। टमाटर वगैरह भी रोपा हुआ उसको भी देख के आएँगे। उसके बाद बस इधर ही जा रहे थे, बोले थे ना आप सबको कि एक काम के जगह पे जा रहे हैं। और ये सब कितना अच्छा दिखता है, पूरा गजब धान हुआ इस वर्ष, सारे किसान खुश है, हम भी खुश हैं जितना भी है, है ना। तभी फिलहाल चलते हैं एक जगह। ये तितली बैठा हुआ है, काफ़ी डेंजर, यहाँ पे उड़ उड़ भी नहीं रहा है, मस्त एकदम बैठ गया है ना। वाला धान देखिए कितना डेंजर पक गया है, सो पूरी तरह से इसका बाल पक गया है पूरा इस तरह से एकदम। और सुता भी दिए हैं क्योंकि रास्ते वाला आर में है ना इस तरह से, तभी जा रहे हैं, अपना वाला भी धान देखेंगे, वो जगह वाला है सामने ना, किस तरह से हुआ है। बस एक बार खाद मारे, उसके बाद में कुछ करने नहीं सके। टाइम ही निकल गया बारिश की वजह से, सब सारे धान पक गए हैं। पर साल हम लोग को मचा जगह था, वो भी गिर गया है। देखते हैं दोस्तों, क्योंकि देखना तो पड़ेगा तो ही। और काफ़ी ज़्यादा अच्छा अच्छा धान है इस वर्ष, एकदम बिल्कुल अच्छा। वाला धान बारी हम लोग का जूम करते हैं, थोड़ा सा धान अच्छा दिखेगा। और काफ़ी सुंदर सुंदर हुआ है, देख रहे हैं। बाल, ये मेरा खास अपना धान है, ये वाला वो परसा तक। और ये वाला बारी भी छूट गया अभी हम लोग का। काफ़ी अच्छा धान होता है, इस वर्ष हम लोग ध्यान देने नहीं सके। हाँ था ना कि पानी वगैरह नहीं आता था सही से तो हम लोग सोचते थे कि नहीं आएगा, बीड़ा ऐसे ही सूख जाता है, फिर ख़राब हो जाता है। तो इस वर्ष नहीं किए धान है है ना, पानी अभी भी चल रहा है इस खेत पे। तो धान तो काफ़ी सुंदर है दोस्तों, देख के दिल खुश हो गया। ये मेरा अपना है खास करके, इसलिए पूरा अच्छे अच्छे। और एक ही बार खाद हमारे इस पर और टमाटर वाला वो बारी है तो उस जगह भी अभी चलते हैं, देखते हैं। तो अभी आ गए हैं नदी तरफ़, और नदी तरफ़ आए हैं तो अब पैदा हो जा रहा है हम लोग का धान ना, देख रहे हैं। इस तरह से काफ़ी सुंदर सुंदर सबका धान है। इस वर्ष ज़्यादा खाद भी मारने नहीं सके, एक बार बस तो मारवे किए। ठीक ठाक है, लेकिन थोड़ा थोड़ा बस ये जो ताज़ा पानी बह रहा था ना, बहुत हार्ड सब बहा बहा के ले गया है और गिर भी रहा है जगह वाला गिर गया और इन लोग कई जगह भी गिर गया और ऊपर वाला वाला धान तो पाक ही जा रहा है। हम करते हैं, देखिएगा ना, पूरा पक गया। उधर में जा नहीं रहे हैं, क्योंकि इधर में पूरा देख रहे हैं इस तरह से, ये वाला कांटा झाड़ी है ना काटता है वाला पैर में। अच्छा है, इस वर्ष देखते हैं अब क्या होता है। टमाटर भी काफ़ी सुंदर सुंदर हैं दोस्तों, देख रहे हैं एकदम बिल्कुल अच्छे अच्छे हैं, पौधा इनका इतना मोटा मोटा है ना, हम लोग ही दिए हैं लगाने के लिए सज्जे, इस तरह से पूरे एकदम मोटा मोटा डंटी है अच्छा सा ग्रोथ हो रहा है, क्योंकि अच्छे से इस पर सारे कुछ सिंचाई वगैरह किए उस टाइम, दिखाया था आप सबको एक दिन ब्लॉग में हम, और डीएपी वगैरह करके पूरा इस तरह से कोड़ दिए हैं, और कोड़ के इस पर पूरे लगा दिए हैं ये। मस्त एकदम, बिल्कुल सुंदर हो चुका है दोस्तों, एकदम बिल्कुल मस्त है ना। तो टमाटर देखते देखते हम तो आ गए इधर ऊपर तरफ़, और इधर का भी धान काफ़ी ही अच्छा है। चारों तरफ़ आप सबको दिखा रहे हैं, बोर मत होइएगा, क्योंकि बस दिखाने का मन किया दिखा रहे हैं। इस तरह से धान है कुछ, और वो वाला खेत में भी। तो आप सब देखे थे कि खाद हम बस मारे थे, लेकिन सब तो बोहा के ले जा रहा था। इस तरह से न है जगह जगह पूरा उस तरह से सारे बोहा बोहा के ले गया है, लेकिन बहुत सुंदर धान है इस वर्ष। अब चलते हैं घर और देखते हैं, आप सबको बताएँगे। और मम्मी लोग एक दिन आए थे कपड़ा धोने और पटिया को यहीं पे छोड़ दिए हैं, तभी इसको भी लेते जाएँगे। ये वाला पटिया को आज छोड़े हैं, दीपावली से पहले ही लाए थे और यहाँ पे रखा हुआ है, लेते जाते हैं। मुझे थोड़ी थोड़ी अच्छी नहीं लग रही है दोस्तों। तो उधर से तो घूम के आ गए, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, थोड़ा सा मतलब ना कुछ अजीब अजीब टाइप सा लग रहा है। तो अभी सोच रहे हैं कि पास्ता वगैरह बनाते हैं, थोड़ा सा बाकी है, चारों भी खाने खोज रही है तो पास्ता बना देते हैं। और सबसे पहले गैस को ऑन कर लेते हैं, कुछ तो है नहीं टमाटर वगैरह, लेकिन उस मसाले से ही बस करेंगे तो हो जाएगा। सबसे पहले गैस को जलाते हैं। तो हमारा कढ़ाई गर्म हो गया, ये गिफ्ट वाला है, ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं ना, तो इस तरह से इसका कलर हो गया है। तो इस पर भी हम डालते हैं तेल।
नहीं डायरेक्ट। देख रहे देख रहे देख रहे इधर डिब्बा गिर गया मेरा। इसको यहाँ पे डालेंगे। फ़ौरन डाल दिए हैं, टमाटर वगैरह कुछ नहीं है। और पास्ते को निकाल लिए हैं यहाँ पर इस तरह से, और उसका मसाला को भी, क्योंकि ज़्यादा है कुछ नहीं तो इतना ही हम बनाएँगे। मसाला वगैरह भूंजेंगे, यहीं पे डाल के भून देंगे। यहाँ पे पास्ता मसाला डाल दिए हैं और ये भुना रहा है। अब इस पे हो गया है तो डायरेक्ट पानी को ऐड करते हैं। मेरा पास्ता। ज़्यादा नहीं आता है दोस्तों, टमाटर वगैरह कुछ नहीं, इसको उबालना होता है, उबाल के करना होता है तो हम डायरेक्ट ही सब कुछ डाल के और ढक दिए इस तरह से। तो पास्ता बन के तैयार हो गया, अब हम लोग खाते हैं, लेकिन बहुत ही गजब टाइप का पास्ता है, सफ़ेद पास्ता। इस तरह का पास्ता हम पहली बार देख रहे हैं और खुद खा रहे हैं। हम ही बनाए हैं ना चारू के साथ में। ठीक लगता है लेकिन कुछ नहीं है, मसाला वगैरह कम है। बहुत मजा आया ना? कब मैं पास्ता बना खाए, उसके बाद में इधर आ गए, थोड़ा सा इधर अच्छा नहीं लग रहा है। वो पास्ता से बस फैली हो रहा था ना, ये पकौड़े यहाँ पे बनता है अच्छा, तो आए हैं थोड़ा सा खाते हैं फिर चलेंगे। सर्दी सर्दी लग रहा है, फिर बादल का रहा है ना, इसीलिए मिर्चों साथ पकौड़ी गरम गरम खाते हैं। आदत हो गया डेली डेली खा के। तो जो भी बातें हैं हमारे प्रॉब्लम है हमारे फैमिली के साथ में, प्रॉब्लम तो नहीं है लेकिन अभी तक हम लोग अवेयर नहीं हुए हैं, उस चीज़ को लेकर के बात करेंगे और घर पे ही बैठ के बता रहे हैं, क्योंकि सारे तरफ तो ऐसे बोलते नहीं चलेंगे ना, ये सब चीज़ सही नहीं होता है चारों तरफ ऐसे ही बैठ के बोलते चलना, क्योंकि सही नहीं है बस। और मुझे आज बिल्कुल तो ठीक नहीं लग रहा है, तो सोचे कि क्यों ना ब्लॉग कंप्लीट कर लेता हूँ जल्दी ही। मतलब ना शरीर में एक ऐसा टाइप से लग रहा है जैसे कि कुछ फुर्तीला ही नहीं लग रहा है। क्यों ऐसा लग रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। कल भी सही काम किए, लहसुन वगैरह का कोड़ाए मतलब पटाई किए अच्छे से, पैन वगैरह बनाए सारे कुछ अच्छे। तो वो सब बात छोड़िए, बताते हैं आप सभी को। जो कि अभी तो हम लोग का New Baby का आठ चल रहा है ना, तो अल्ट्रासाउंड कराना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है ऐसे में। तो हम लोगों ने सही के साथ में कंसल्ट किए और अल्ट्रासाउंड कराने के बात किए, तो उन्होंने बोले कि हो जाएगा, लेकिन कुछ टाइम जो है ना हम लोग का जहाँ पे यहाँ चंदवा पे, तो टाइम के साथ में जाना पड़ेगा। तो गाड़ी वगैरह खोजना और इस तरह अब टाइम भी ज़्यादा होते जा रहा है ना। नए बेबी का अल्ट्रासाउंड पहले ही हो जाना चाहिए था, एक महीना पहले बोले थे जो हम लोग का सहिया हो, तो उनसे गलती नहीं है और ऐसे भी गलती वाली कोई बात नहीं है। तो बोले थे तो उस दिन शायद पानी वानी वगैरह आ रहा था, बारिश था, चारू मम्मी बता रही थी कैसा था, तो उस दिन हम लोग नहीं कराए, बस यही हम लोग अपने आप से अभी अवेयर नहीं है, तो उसी चीज़ को बोल रहे थे काफ़ी ज़्यादा मतलब दिक्कत वाली बात है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, बेबी बॉय हो या बेबी गर्ल हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सब सही है, लेकिन जो ज़रूरी है सिस्टम अभी चलते आ रहा है। पहले कुछ बात अलग था, लेकिन अब का तो ये सब अनिवार्य है कराना, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, तो हम लोग नहीं कराए ना, तो उसी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा टेंशन होती है और टेंशन भी होना चाहिए, क्योंकि हर एक कोई का अपने अपना साथ में बीता होगा, सारे लोग जानते हैं, ऐसा बात नहीं जानते हो सो। और कल आप लोग देखेंगे चारू मम्मी ब्लॉग में मिट्टी वगैरह खा रही थी, और ऐसा नहीं है, उससे कोई दिक्कत वगैरह होने वाला नहीं है, लेकिन वो खाने के लिए हम मना कर दिए। जब ब्लॉग हम देखे ना, एडिट करे तो देखे तो बोले तो और कुछ नहीं, बस यही बात था। तो क्या ही बोले दोस्तों, मुझे बिल्कुल आज अच्छा नहीं लग रहा है। और देखते हैं ये कंसल्ट करके अच्छे से सही से मतलब एक दो दिन के अंदर में कर लेंगे। अभी तो छठ चल रहा है तो थोड़ा देखते हैं क्या होता है। वहाँ पर भी जो डॉक्टर है इस करने वाले, उनसे भी तो बात करना होगा तो ही जाएंगे, तो फिर जाएंगे किसी की गाड़ी लेके, काम नहीं बनेगा तो फ़ायदा नहीं होता है। ठीक है, बस यही सब सारे बातें थे दोस्तों। और आज के जितने सारे बात बताए आप लोगों को तो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। और ये फैमिली मैटर है, हर एक कोई का फैमिली होता है। बस सोना के लिए प्रार्थना कीजिएगा, जो भी है अच्छे से एक से दो हो जाए, बेबी बॉय या बेबी गर्ल, कोई टेंशन नहीं, सारे में हैप्पी। ठीक है, तो ठीक, चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।